नमस्कार आईए चलें भारत के पूर्वी तट से दूर स्थित एक अनोखे द्वीप समूह की सेर पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह यह द्वीप समूह अपनी अद्वितीय प्राकृतिक सुन्दरता, साफ सुथरे समुद्र तटों और समुद्ध समुद्री जीवन के लिए प्रसिद्ध है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कुल 572 द्वीप शामिल हैं जिन में से कई द्वीप परियाटकों के लिए खुले हैं यहां की हरी भरी हरियाली और नीला समुद्र आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाते हैं इस द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर यहां के इतिहास और संस्कृती का प्रमुख केंद्र है यहां की प्रसिद्ध सेलुलर जेल जिसे काला पानी भी कहा जाता है हमारे स्वतंत्रता संग्राम की एक महत्वपून धरोहर है ओहर अंडमान के हवलोग द्वीप परस्थित राधानगर बीच को एशिया के सबसे सुन्दर समुद्र तटो में से एक माना जाता है यहां की सफेद रेद और नीला समुद्र एक अद्भुत अनुभव प्रदान करते हैं खासकर सूर्यास्त के समय का द्रिश्य अद्वितिय होता है यहां का समुद्री जीवन भी बेहत समुद्ध है अंडमान और निकोबार द्वीप समुभ में आप स्नॉर्कलिंग, स्कूबा डाइविंग और अन्य वाटर स्पोर्ट्स का मजा ले सकते हैं नीले समुद्र के नीचे छुपे रंग बिरंगे गोरल और समुद्री जीव आपको हैरान कर देंगे पस आंडी ये पोर्ट ब्लेयर के पास स्थित रोस आइलेंड ब्रिटिश काल के इतिहास का एक और महत्वपूर्ण स्थल है यहां के खंडहर और घने जंगल इस द्वीब की कहानी को बया करते हैं अंडमान और निकोबार द्वीब समुँँ में पोर्ट ब्लेयर, हवलॉक द्वीब, नील द्वीब और बैरन द्वीब जैसे प्रमुक स्थान हैं जिन्हें आप अपनी यात्रा में शामिल कर सकते हैं, यह द्वीब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और हर द्वीब का अपना अलग आकर्शन है इस द्वीब समुँँ की विविधता सिर्फ प्राकृतिक सुन्दरता तक सीमित नहीं है यहां के आदिवासी समुदायों की अनूठी संस्कृति और उनकी परंपराएं भी आपकी यात्रा को और यादगार बना देंगी अंडमान और निकोबार द्वीब समुँँ प्रकृति प्रेमियों और साहसिक यात्रियों के लिए एक परफेक्ट गंतव्य है तो आईए इस स्वर्गिय द्वीब समुँँ का हिस्सा बने और अपने जीवन के कुछ अनमोल पल यहां बिताएं